टेक्नोक्रेट वाले में तो ये बात आती है कि राजीव गांधी ने ये सपना देखा कंप्यूटर युग में ले जाने का, और उस वक्त जो एक डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ आईटी सेक्टर में, उसका नतीजा है।
जी जी। मैं ये मानता हूँ कि राजीव गांधी जी ने एक अच्छा स्टेप लिया कि भाई हिंदुस्तान में कंप्यूटर आना चाहिए। और मुझे आज भी याद है कि राजीव गांधी जी ने पहला कंप्यूटर जब वो इंपोर्ट करके लाए थे, पिचासी हज़ार रुपये ड्यूटी भी भरी थी कस्टम्स में, ऐसे नहीं लाए हो। लेकिन अकेले राजीव गांधी अगर कुछ कर पाते, या राजीव गांधी का उतना, मैं ये नहीं कहूँगा कि उनका योगदान नहीं था, लेकिन मैं ये कहूँगा कि राजीव गांधी एक स्टेप चढ़े, लेकिन जो सीढ़ी बनी वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के टाइम बनी। और उसके पहले जो बहुत सारे इंडियंस चले बाहर चले गए थे, बाहर थे। आज अमेरिका में जो डॉक्टर लॉबी है, साठ परसेंट डॉक्टर बिहार से हैं। राजस्थान जहाँ अपन बैठे हैं, यहाँ के बहुत सारे डॉक्टर्स अमेरिका में हैं, लेकिन उनकी पहचान कुछ नहीं थी। वो वहीं वहीं रहते थे और वो दो चार साल में इंडिया आ जाते थे एक बार और बोलते थे हम वहाँ के।
उनको एक मंच पे लाए वो।
हाँ, मोदी जी ने उनको सबको जोड़ा, न्यूयॉर्क में प्रोग्राम किया, अटलांटा में प्रोग्राम किया, वहाँ जाके कैलिफोर्निया में प्रोग्राम किया, यूट्यूब के हेडक्वार्टर्स में जाके प्रोग्राम किया और सब जगह ये दिखाया कि हम हैं, एक इंडियन जो है वो खड़ा है और वो आपके लिए कुछ कर रहा है। तो वो जो प्रेजेंस हमारे यहाँ फैमिली में बहुत बड़ा इवेंट हुआ, वर्ल्ड का सबसे बड़ा इवेंट हिंदुस्तान के बाहर वही था। पैंसठ हजार लोग, मतलब वहाँ के प्रधानमंत्री को ये बोलना पड़ा कि साहब आज के पहले मैंने किसी नेता के लिए इतने सारे लोग एक साथ नहीं देखे।
एक वोट बैंक भी वहाँ के नेताओं को दिखा दिया।
हाँ, वोट बैंक भी दिखा दिया और ये भी दिखा दिया कि भारतीय खड़ा रह सकता है। आप अगर भारतीय को मौका देंगे तो वो खड़ा होके दिखाएगा और करके दिखाएगा। दूसरा एक बड़ी बात है जो बहुत सारे लोगों ने इसको समझा नहीं। Modi ji before being a prime minister, before being a chief minister, उन्होंने दुनिया घूमी थी। वो इंग्लैंड भी बहुत बार गए, अमेरिका भी बहुत बार गए, एज ए संघ के कार्यकर्ता के रूप में वो सब जगह गए, घूमे काफ़ी। तो उनको एक परसेप्शन था कि वर्ल्ड के डायस्पोरा को जोड़ना है। उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया, उनके दिमाग में वो परसेप्शन था। और एक गुजराती वैसे एंटरप्रेन्योर लोग होते हैं, गुजराती डायस्पोरा वर्ल्ड में बहुत था, उन्होंने पहले उस डायस्पोरा को जोड़ लिया। तो वर्ल्ड वाइड जुड़ने से फिर एक टीम खड़ी हो गई।
लेकिन विपक्ष के लोग तो ये कहते हैं कि मार्केट इंडिया बड़ा है, इसलिए पूरी दुनिया की निगाह होती है, इवेंट मैनेजमेंट मोदी जी का बड़ा है।
जी। नहीं, मैं इसको इवेंट मैनेजमेंट नहीं कहता, वो गलत परसेप्शन है। मतलब अपोजिशन को तो कुछ बोलना है वो बोलेंगे। मोदी जी जो करते हैं वो इवेंट मैनेजमेंट नहीं करते, वो देश के लिए खड़े होते हैं। मोदी जी को इवेंट क्यों करना है? प्राइम मिनिस्टर वो हैं, सक्सेसफुल प्राइम मिनिस्टर है, देश की इकोनॉमी को आगे ले गए, देश फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, देश में आज बहुत सारा काम ऐसा हो रहा है जो पहले कभी नहीं हुआ। सड़कें ले लें, रोडें ले लें, पावर ले लें, प्रोडक्शन ले लें, हर फील्ड में हिंदुस्तान बड़ी स्पीड में आगे बढ़ रहा है। हमने रेल तक एक्सपोर्ट करनी शुरू कर दी, कभी की थी? नहीं की थी। तो मोदी जी को वो इवेंट मैनेजमेंट की जरूरत कहाँ है? उनका काम बोलता है। मोदी जी ने इवेंट मैनेजमेंट नहीं किया, उन्होंने सिर्फ डायस्पोरा को अपने साथ खड़ा किया, जोड़ा और उनको बोला कि आप सिर झुका के बात नहीं करेंगे, आंख से आंख मिला के बात करेंगे। ये मोदी जी ने सिखाया है। हिंदुस्तान के हर भारतीय को जो विदेश में रहता है वो आज ये जानता है कि हम आंख से आंख मिला के बात कर सकते हैं, हमें झुकने की जरूरत नहीं है, हम किसी से कम नहीं है।
civil lines में ये बातचीत थी kuldeep singh shekhawat के साथ, जो टेलीविज़न चैनल चलाते हैं ब्रिटेन में और अमेरिका में, और साथ ही ओवरसीज बीजेपी के लिए वहाँ पर काम करते हैं। देखते रहिए thinQ 360।